दोस्तों पिछले कुछ वक्त पहले मैंने एक वीडियो बना कि आपको जिसमें मैंने बता है कि 5 deadly types of viruses हमारे स्मार्टफोन में होती है लक्षन मैंने आपको बता है लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको बता हूँ कि कैसे viruses हमारे स्मार्टफोन पर एंटर करते हैं आपको चार्ट कर सबसे पहले कि यहां पर आपको पाता है कि Bluetooth एक ऐसा ट्रांसफर या नहीं कि ऐसा फाइल ट्रांसफरर है जिसमें आप कई सारी चीज़ा फाइल ट्रांसफर करते हो तो ऐसे में बहुत सारे Bluetooth ऑन रहते वह signal को दूलता है और कई-कई बार तो कई-कई ऐसे भ वाइरस ये Bluetooth के जरीए आती है अब दूसरे आपर सेकेंड बात करते है वाइरस के तो यहां पर आपको पता हुआ कि डेटा ट्रांसफर के अंदर तो सोता है कभी अगर हम डेटा ट्रांसफर करते हैं हमारे फाइल में से कोई इमेज या वीडियो वगयरा जो भी कुछ होते है थो इसमें दूसर क्या होता है कि हम कोई ना कोई शेयर जो ट्रांसफर करने वाली एप होंगे उससे हम कर दो यहांपर सबसे पहला किःवसर बात करते हैं मानली जा अगर कोई बीडियो होगा उसमें आगर वायरस होती है या फिर कभी फोन के अंदर आचा ना कुस्क्स सबसे बड़ा एक सोर्स है यानि कि इंटरनेट के बाद हम वाइफाइ के जरीय हम डार जागा जादा करके हम जादा से ज़र गेटा यूज़ कर सकते हैं तो वाइफाइ में दोस्तों क्या होता है कि वाइफाइ एक पुरे वर्ल्ड वाइड है यानि कि अगर आप ज्यादा नेटवॉक आपको अगरु है, क्या वजते हैं जिसमें काफी सारे वाइफाइ युख वाइट है शुते हैं करे कई उससे में गई हृस काज उसका स्मार्पीन में वाइरस पेगना पड़ा कर्या सूधिते में वाइफाइ विजिट के तो software install करने के बाद भी वो वायरस टीक नहीं हुआ तो मुझे लिए पता चल जोगा था कि जो वाइफाई मैंने पिछले कुछ समय पहले मैंने यूज के तो उसके बाद यह सब प्रॉब्लम आने शुरू हो गई जो फोर्थ मैं रीजन बताऊंगा जिस वाज़े से अपके स्मार्टफोन में वायरस आती है वो है extra devices like computer, input devices like computer वगेरा ऐसे जो भी हम smart laptop वगेरा होते हैं तो हम क्या करते हैं अक सार हमारे स्मार्टफोन को कभी कबार हम computer से attach करते हैं कुछ file अगर हमें transfer computer में लेना होगा तो हम क्या करते हैं USB के तुरू से computer के अंदर हम directly share करते हैं तो ऐसे में दूस्तों आपको पता हो कि computer में वायरस के जाता खतरा होता है और computer से ही हमारे smartphone में जाता करके वायरस की problem हो सकती है तो यहाँ पर दूस्तों क्या होता है computer के अंदर आपको पता है कि जिस भी वायरस के चीज होगा अगर हमारा smartphone अगर हम attach कर देंगे तो ऐसे में software के through वह जो वायरस है वो उसमें एंटर करें जिसा का पता है कि कोई virus होता है वो खूण से असर करता है खूण के अंदर नहीं होता है एप सर प्लेश्वर में बहुत सारे अपस के होता है ऑर ऐसी सारे आपस जिने में वायरस बहुत ज़्यादे होती है जो software वर बर से बिल्ड नहीं की जाते और जो अन्रकेमेंडड जो एप होते हैं उसमें कभी सारे वायरस के प्रॉब्लम होती है जो एडिटर चॉइस होता है आपको पता है वो ज्यादा तर के बहुती बढ़ी तरह से बनाई जाती है उसके साफ्वियर हर जगे इस पर हर चीजों में वह करती है और कभी कई बार अगर अगर उस वायर अगर उस अपको नहीं निकाल दे तो यह फोन में पर्मिनेंट प्रॉब्लम भी बन सकते हैं दूसरी बात करता है यह आपर सॉफ्ट्वेर के वाइसे कुछ होता तो नहीं है लेकिन यह सॉफ्ट्वेर के अंदर अगर कोई से जादा अगर बक्स अगर हो जाते तो एक वायरस वो भी एक तरह का वायरस ही होता है और जब हम स्मार्टफोन को जब हम डेली अब हम यूस करते जाएंगे आफ्टर टू या त्री फॉर यर्स के बाद आप यह मैसुस करेंगे कुछ ना कुछ अजीब हो गरीब आपके स तो जो मैंने आपको चीज़ें बता है कि किस तरह से हमारे स्मार्टफोन में वायरस एंटर करती है तो आपको यह सब कुछ आपको समझ में आ गही होगी वीडियो आपको अच्छी लगते सा लाइक एंड शेयर जरू करना अन्दम सब्सक्राइब भी करना वज़ूर में सि झाल